मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूटीब चानल को सब्स्राइब करें और वेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर रखे नजर नमस्ते दोस्तों इसकाई मैट बदर में आपका एक बार फिर स्वागत है मेरा नाम महेश वलावत है अब मौसमी घत्वीदियां काफी जादा कम हो गई है जो मद्य भारत को परेशान कर रही थी पिछले दो तीन दिनों से पिछले 24 गंड़ों में देखा कि लगों कि समाप्त हो गई हैं बहुत हलकी वेगरजना कुछ इलाकों में देखने को मेरी हलकी बहुचारे भी हुई ह अब हवाओं की दिशा बदली है वेथर सिस्टम बदली है आप देखिए यह हवाय है वह जातर उत्तर पशिम दिशा से सुश्ख हवाय आना सुरू हो गई है भारत के जातर इलाकों में उत्तर पशिम और मद्य भारत में एक ट्रफ है जो गंगय पश्य मंगाल से लेकर के तेलंगाना और ओडिसा तक आ रही है एक महाराश्रा से लेकर के तमिलनाडू तक आ रही है यह दो ट्रफ हैं काफी हलकी ट्रफ है और लोगर लेवल पर हैं जब निचले इस तर पर होती है तो बहुत ज्यादा वेदर एक्टिविटी के चांसेज नहीं होते क्योंकि यह जो ह हवाएंहें वह जाड़ा उपर तक नहीं उठीश भाती गने बादल नहीं मना पाती और बारिष नहीं होपाती हल्की बारिश होती है और जब इदर वो निचले स्तर पर है तो बहुत ज्यादा गड़वड़ी की आशंका नहीं होती है तो उत्तर भारत से शुरुआत करते हैं तो उत्तर भारत में अब आप देख सकते हैं कि कोई भी पश्यमी बिच्छोब नहीं है हालांकि अक्टूबर से लेकर के मार्च तक पश्यमी दिसंबर में भी मौसम लगवग शुष्क रहा साल के आखिर में अच्छा पश्यमी बिच्छोब आया उसने जनवरी में दो तीन बड़े वेश्टन डिश्टरमेंस आई जिसने भारी स्नों फॉल दिया और फरवरी एक बार फिर से गरम निकला शुष्क निकला मार्च के स असर दिखाना सुरू किया तो मार्च का सेकेंड हाफ इतनी ज़्यादा वारिश दे गया कि पसलों को बरबाद कर गया लेकिन अब जो बारिशी कत्विदियां है लगवग समाप तो चुकी है और पूरे भारत में शांती है इत्मिनान है किसान भाईयों के लिए अच्छी खबर ये है कि अगले कुछ दिनों तक बारिश की संभावना बहुत ज्यादा कम है अपना काम वों कर सकते हैं पंजाब और हर्याना दिल्ली और उत्तर प्रदेश इन इलाकों के किसान भाईयों को कोई भी चिंता करने की आवश्यक्ता नहीं है किसी भी तरह की मौसमी आपना देरे देर बढ़ेंगे गर्मी परिशान करेगी लेकिन बारिश आपको परिशान नहीं करेगी राजस्तान के जाहतर इलाके स्री गंगानगर हनमानगर चुरू बीकानेर जुन्जुनु सीकर अलबर भरतपूर से लेकर के जैसल मेर हो गया और सवाई मादवपूर ह अजमेर यह सारे अलाके भी मेरे ख्याल से पूरी तरह साफ रहने वाले हैं और वैसे तो पूरा राजस्तान साफ रहेंगा लेकिन बारह तेरह तारीकों जो दक्षणी और दक्षण पूर्वी राजस्तान के साथ-साथ गुजरात और पश्च्छमी बार्दिपतिस के यह अरब सागर से हवाएं आना सुरू हो जाएंगी और जब अरब सागर से हवाएं आएंगी इदर से जब आएंगी तो नमी लेकर आएंगे और यहां पर वैदर एक्टिविटी देगी लेकिन वह बहुत ज्यादा परिशान नहीं करने वाली हैं पूर्वी भारत में भी तरह शुषक रहेगा है और कि बात करता है यह बहुत ज़्यादा ग्रम होने वाले हैं इसमें बढ़ जाएगा लू चलने के आशंका भी फिलाल नहीं है कि जो 40 दिगरी तक अपमान होना चाहिए और विपार्चाइश चार डिगरी या उसे साड़े चार डिगरी से जादा होना चाहिए तब आ करके लूचलना की संभावना होती है तो गुल विलाकर करके दक्षन भारत के कुछ इलाकों में और और अवनाचल प्रदेश मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूटीब चानल को सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर रखे नज़र